अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel Fari with kitchen. आज हम बनाएंगे दही भल्लियाँ जो आप सबको बहुत पसंद आने वाली हैं। ऐसी दही भल्लियाँ जो बाज़ार वाली दही भल्लियों की भी छुट्टी करवा दे। और ये दही भल्लियाँ देखिए आपके मुंह में पानी आएगा और आप कहेंगे आज हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। अब आप मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपकी दही भल्लियाँ बहुत ही मज़े की बनने वाली हैं। ये दही भल्लियाँ जिसे मैंने चार घंटे से भिगो के रखा हुआ था, अब इसे दोनों हाथों की मदद से इसे अच्छे से दबाकर इसका पानी बाहर निकाल देंगे ताकि पानी में इसका सारा ऑयल चला जाए। और ये देखें पानी में सारा ऑयल आ गया है। हम इससे हमारी भल्लियाँ भी बहुत लाइट बनेंगी। अब एक बोल में हमने वो भल्लियाँ डाल दी हैं। अब इसमें दो मीडियम साइज़ के बॉयल किए आलू डालेंगे, एक कप बॉयल किए चने के डालेंगे, एक बारीक कट किया मीडियम साइज़ का प्याज डालेंगे और प्याज की कटिंग मोटी नहीं करेंगे। एक बारीक कट किया टमाटर लेंगे जिसके ऊपर से छिलका उतार लिया था और बीज बाहर निकाल दिए थे। दो टेबलस्पून बंद गोभी के डालेंगे, दो बारीक कट की सब्ज़ मिर्च के डालेंगे जो कड़वी ना हो। एक बारीक कट किया खीरा डालेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें। अब इसमें दही डालेंगे, लेकिन उससे पहले दही को अच्छे से फेंट लेंगे। और दही को जब अच्छे से फेंटेंगे तो इस बात का ध्यान रखें कि दही खट्टी ना हो। दही जितनी मीठी होगी दही भल्लियाँ उतनी ही मज़े की बनेंगी। दही इतने अच्छे से फेंटेंगे कि इसमें लम्स ना रहे। अब इसे हम दही भल्लियों में डाल देंगे। अगर आपको दही भल्लियों की रेसिपी अच्छी लग रही हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब हम चटनी लेंगे जो पुदीना, धनिया और नारदाना से तैयार की है, जो भल्लियों के फ्लेवर को चार चांद लगा देगी। इस चटनी के अंदर थोड़ी सी दही मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके दही भल्लियों के ऊपर डाल देंगे। अब वन टीस्पून नमक डालेंगे, वन टीस्पून चाट मसाला डालेंगे और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये ऐसी दही भल्लियाँ बनाएंगे कि सारे आपकी तारीफ़ें करते जाएंगे। ये दही भल्लियाँ आप सबको बहुत पसंद आने वाली हैं। आप ये दही भल्लियाँ ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर ली है।
अब घर में बनाई हुई मज़ेदार मीठी इमली की चटनी इसके ऊपर डालेंगे, जिससे दही भल्लियों का फ्लेवर बहुत ही कमाल का आने वाला है। ये मैंने इसमें इमली की चटनी डाल ली है और इसके ऊपर इस तरह से हम इमली की चटनी डाल देंगे। यहाँ पे एक अहम बात बताती जाऊँ कि अब इसमें हम पापड़ी डालेंगे। ये पापड़ी हम मैदे से भी तैयार कर सकते हैं। अगर टाइम थोड़ा है, रोल पट्टी घर में मौजूद है, छोटे पीस करके उसे फ्राई कर लें और ये पापड़ी हमारी तैयार है और इसको इस तरह से हम दही भल्लियों के ऊपर डाल देंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। बहुत ही मज़ेदार और चटपटी दही भल्लियाँ हमारी तैयार हैं। ऐसी दही भल्लियाँ जो आज से पहले कहीं ना खाई हों, ये दही भल्लियाँ जब आप बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएंगी और इस दही भल्लियों को आप ठंडा करके खाइएगा तो बहुत ही मज़ा आएगा। अगर आप ठंडी करके नहीं खाएंगे तो आपको मज़ा नहीं आएगा। दही भल्लियाँ जितनी ठंडी हों उतने ही मज़े की लगती हैं। अगर आपको ये दही भल्लियाँ की रेसिपी अच्छी लगी है तो like, share and subscribe to my channel. Thank you.